हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी मेरे चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे जितने भी फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे हैं आपको असाइनमेंट कैसे सबमिट करना है। खास तौर से बीए प्रोग्राम वाले बच्चे समझ लो आपको असाइनमेंट कैसे सबमिट करना है, शुरू से लेके एंड तक पूरा प्रोसेस आप सभी को बता दूंगा, ठीक है। कोई भी गलती नहीं करनी है आप सभी को। 18 तारीख से आप सभी के असाइनमेंट करवाए जाने हैं और आप सबको कोई भी गलती नहीं करनी है। आपको सिर्फ एक ही चांस दिया जाएगा। बीए प्रोग्राम को छोड़ के पिछली बार जिन्होंने भी असाइनमेंट दिया है फर्स्ट फेज़ में तो उन्होंने गलती करी है काफ़ी, तो बीए प्रोग्राम वाले बच्चे देख लो आपको सेकंड चांस नहीं मिलेगा। जो पहले असाइनमेंट दे चुके हैं बच्चे उनको सेकंड चांस मिल रहा है, बट जो बीए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं उनके अठारह तारीख से असाइनमेंट करवाए जाने हैं, आपको सेकेंड चांस नहीं दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा प्रॉपर तरीके से समझ लेना किस तरह से असाइनमेंट हमें सबमिट करना है, ठीक है। कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है, कोई भी गलती नहीं करनी है। तो शुरू से लेके एंड तक देख लो किस तरह से आपको असाइनमेंट सबमिट करना है। और हाँ दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना जितने भी बच्चे हैं, जब तक एस में रहोगे इसी तरह से आप सबकी हेल्प होती रहेगी और हर एक अपडेट आप सभी को मिलती रहा करेगी, ठीक है। और टेलीग्राम लिंक को भी ज्वाइन कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप सभी को दोनों के लिंक मिल जाएंगे। अगर कोई दिक्कत है, डाउट है तो आप लोग मेरे को Instagram पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो पहले मैं आप सभी को लिंक दिखा देता हूँ कहाँ पे आपको असाइनमेंट सबमिट करना होगा, लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो उसका लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन आप सभी को दे दूंगा, ठीक है। डायरेक्ट क्लिक करोगे यहीं पे आ जाओगे, ठीक है। इस तरह का पेज आपके सामने होगा, ठीक है। तो आपको लिंक दिखा देता हूँ कहाँ पे आपको असाइनमेंट सबमिट करना होगा। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, ये वो लिंक है, यहाँ पे आप सभी को अपने असाइनमेंट सबमिट करने होंगे, ठीक है। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप सभी को दे दूंगा, आप लोग डायरेक्ट क्लिक करोगे यहीं पे आ जाओगे। तो यहाँ पे देख लीजिए आपको अपना S O roll number fill करना होगा और बार कोड नंबर फिल करना होगा, ठीक है। जब आप स्टूडेंट डैशबोर्ड ओपन करते हो तो वही वाला एस ओ रोल नंबर और बार कोड नंबर डालना होगा और ये नंबर आपको ऐड करके लिखने होंगे, ठीक है। जैसे पाँच पाँच दस हो गया तो यहाँ पे दस लिखना आप लोग, ठीक है। दस लिखने के बाद लॉगिन पे क्लिक कर देना, तो आपका जो स्टूडेंट डैशबोर्ड है असाइनमेंट वाला वो ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। किस तरह का ओपन होके आएगा वो मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। ऊपर आपका नाम लिखा होगा, रोल नंबर लिखा होगा, ठीक है, जो भी होगा, और नीचे यहाँ पे आपके सब्जेक्ट लिखे होंगे, सब्जेक्ट कोड लिखा होगा और किस दिन किस सब्जेक्ट का असाइनमेंट करवाया जाएगा वो यहाँ पे लिखा होगा। जैसे काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि एक दिन में दो सब्जेक्ट के असाइनमेंट दिखा रहा है, तो एक दिन में दो सब्जेक्ट के असाइनमेंट नहीं करवाए जाएंगे, ये मैं क्लियर कर देता हूँ। और जब आप लोग अपना स्टूडेंट डैशबोर्ड ओपन करोगे असाइनमेंट वाला, तो यहाँ पर डेट लिखी होंगी कि कब असाइनमेंट करवाया जाएगा, किस टाइम करवाया जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, ये बीए ऑनर्स वाले बच्चे का है। तो यहाँ पे देख लीजिए एक एग्ज़ाम पाँच अप्रैल को है, एक एग्ज़ाम छः अप्रैल को। यहाँ पे टाइमिंग भी दे रखी है, बारह बजे करवाया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए इन बच्चों का सेकंड फेज़ का एग्ज़ाम हो रहा है, तो एक एग्ज़ाम इनका ग्यारह अप्रैल को है बारह बजे, ठीक है। तो ये टाइमिंग यहाँ पे दे रखी है और पैंतालीस मिनट का टाइम मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए बारह बजे से शुरू होगा और बारह पैंतालीस पे ख़त्म हो जाएगा। पैंतीस क्वेश्चन आएंगे आपके एग्ज़ाम में, ठीक है। पैंतीस क्वेश्चन आएंगे सत्तर नंबर के, पैंतीस के पैंतीस तो अटैम्प्ट करने हैं आप सभी को, ठीक है। कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको पैंतीस क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। तो ये चीज़ आप सबकी क्लियर हो गई होगी किस दिन किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होगा, ये आपके असाइनमेंट वाला जो स्टूडेंट डैशबोर्ड है वहाँ पे मेंशन होगा। तो अब मैं आप सभी को आगे बता देता हूँ आगे आप सभी को किस तरह से Submit करना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, लॉगिन करने के बाद में सबसे पहला जो इंटरफेस होगा इस तरह का होगा आपके सामने। यहाँ पे सब्जेक्ट लिखे होंगे, डेट लिखी होगी, टाइमिंग लिखी होगी और जिस दिन आपका असाइनमेंट शुरू होगा, ठीक है, जिस दिन आपका असाइनमेंट शुरू होगा यहाँ पे ग्रीन कलर का बन के आ जाएगा। और यहाँ पे देख लीजिए लिखा होगा एम सी क्यू लाइव, यानी जैसे ही असाइनमेंट शुरू होगा यहाँ पे लिखा होगा एम सी क्यू लाइव, आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, आपका नाम लिखा होगा, रोल नंबर लिखा होगा, एग्जाम रोल नंबर लिखा होगा, ये सारी चीज़ें आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड पर लिखी होंगी, ठीक है। जो असाइनमेंट वाला स्टूडेंट डैशबोर्ड है वहाँ पे ये चीज़ें लिखी होंगी और इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे फिर उसके बाद आपका दूसरा इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। आपका जो असाइनमेंट है वो शुरू हो जाएगा। यहाँ पे टाइमिंग लिखी होगी, 45 मिनट जो भी मिले हैं यहाँ पे टाइमिंग लिखी होगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, समझने वाली है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। काफ़ी बच्चे इसमें गलती करने वाले हैं, तो ये गलती मत करना, ठीक है। तो ध्यान से इस चीज़ को समझना। अब देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपके सामने ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। आप लोगों को जो भी क्वेश्चन राइट लगता है तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे, फिर उसके ऊपर क्लिक करने के बाद में जैसे रेड कलर का हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये ऑप्शन है राइट है तो आपने इसके ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा, answer submit for question number first, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आप लोग Submit करोगे तो उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। यानी समझ लीजिए दोस्तों, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है, और यहाँ पे सेकंड ऑप्शन राइट है तो इसके ऊपर क्लिक कर दिया। फिर यहाँ पे इसके ऊपर भी क्लिक करना होगा, answer submit for question number first. अब जैसे ही आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड आएगा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड लिखा होगा और आपने जो भी आंसर सेलेक्ट किया है वो कर लेना। फिर फिर से आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा, यहाँ पे लिखा होगा क्वेश्चन नंबर सेकेंड, ठीक है। यहाँ पे वन लिखा है, answer submit for question second, तो वो यहाँ पे लिखा होगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और फिर देन आपको नेक्स्ट करना होगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। काफ़ी बच्चों ने पिछली बार गलती क्या करी थी, सीधा इसके ऊपर क्लिक कर दिया और फिर नेक्स्ट कर दिया, तो आपका जो असाइनमेंट है वो Submit नहीं हुआ था। तो ये चीज़ काफ़ी बच्चों ने पिछली बार करी थी और जो बीए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं अठारह तारीख से एग्ज़ाम दे रहे हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना, बिल्कुल ध्यान रखना है आपको, ठीक है। जैसे ही यहाँ पे क्वेश्चन आएगा लिखा हुआ, क्वेश्चन लिखा होगा, आप जो भी आंसर सेलेक्ट करते हो, ठीक है, जो भी क्वेश्चन का आंसर सेलेक्ट करते हो तो आपको इसके ऊपर ज़रूर क्लिक करना है, ठीक है। ध्यान रखना, इसके ऊपर ज़रूर क्लिक करना है। Answer submit for question number first, second, third, यहाँ पे जैसे ही Submit करते जाएंगे यहाँ पे लिखा हुआ आता रहेगा और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आंसर Submit करने के बाद में नेक्स्ट के ऊपर तब आपको क्लिक करना है। ये नहीं है कि डायरेक्ट नेक्स्ट कर दो, इस पर आपने सेलेक्ट कर लिया फिर आपने डायरेक्ट नेक्स्ट कर दिया, ये गलती मत करना आप लोग। और हाँ दोस्तों, आप लोग जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख लेना कि ग्रीन कलर का बना हुआ आ रहा है कि नहीं आ रहा। क्वेश्चन नंबर एक जैसे ही Submit करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक ग्रीन हो जाएगा। तो मान लीजिए जो आपका आंसर है वो Submit हो चुका है। पिछली बार बच्चों ने क्या गलती करी थी, यहाँ पर रेड बना हुआ आ रहा था, यानी वो आंसर आपका Submit नहीं हुआ है। तो यहाँ पे समझ लेना, अगर आपका रेड बन के आ रहा है तो वो आंसर आपका Submit नहीं हुआ है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर ग्रीन हो गए सारे बॉक्स तो समझ लो आपके जो आंसर है वो सबमिट हो चुके हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना आप लोग। तो एक बार मैं आप सभी को दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये ग्रीन कलर के बन के आएंगे आपके सामने, ठीक है। जैसे ही आंसर Submit करेंगे यहाँ पे ग्रीन कलर के बॉक्स आपके सामने आ जाएंगे। अगर ग्रीन आ रहे हैं तो समझ लो जो आपका assignment है, जो क्वेश्चन है वो सबमिट हो चुका है। अगर रेड आ रहा है तो समझ लेना आपका जो क्वेश्चन है वो सबमिट नहीं हुआ है। इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन लिखे होंगे। तो ये इस तरह के क्वेश्चन आपके सामने आने वाले हैं। तो जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे जो आपका आंसर है वो सबमिट हो जाएगा, यहाँ पे ग्रीन कलर का बन के आ जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, एक बार फिर से बता देता हूँ कि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर लिखा होगा, जो भी आंसर आप लोग सेलेक्ट करोगे वो सेलेक्ट कर लेना। फिर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, answer submit for question number first second third, जो भी आप लोग क्वेश्चन Submit कर रहे हो इसके ऊपर ज़रूर क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे फिर आप लोगों को नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपका आंसर सबमिट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों कि यहाँ पे ग्रीन हो जाता है तो समझ लो आपका जो आंसर है वो सबमिट हो चुका है। फिर यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन बन के आ जाएगा, फर्स्ट क्वेश्चन सबमिट हो जाएगा, यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा। फिर सेकंड क्वेश्चन आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। और सेकंड क्वेश्चन में ऐसे ही करना है, कोई ऑप्शन है वो सेलेक्ट कर लेना, फिर से सबमिट करना, फिर नेक्स्ट करना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मेरा फर्स्ट क्वेश्चन गलत था तो आप लोग प्रीव्यू कर सकते हो, ठीक है, पिछला क्वेश्चन देख सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट एक पे भी क्लिक कर सकते हो। अगर पैंतीसवें नंबर पे या बीसवें नंबर पे कोई से भी क्वेश्चन पे हो और लगता है कि पहला क्वेश्चन गलत है तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है, पहले क्वेश्चन पे आ जाओगे आप लोग। तो ये चीज़ करने के बाद में फिर यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे लिखा हुआ आएगा आंसर अपडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है। आपका जो क्वेश्चन नंबर एक है वो सक्सेसफुली अपडेटेड हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका ओपन होके आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें बता रखी हैं, ठीक है। तो I hope दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे किस तरह से आपको assignment Submit करना है। अगर आपको कोई दिक्कत या डाउट है तो आप लोग मेरे को Instagram पे मैसेज करके पूछ सकते हो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन से को मिल जाएगा, ठीक है। जो भी दिक्कत डाउट है तो आप लोग मेरे को मैसेज करके पूछ सकते हो। I hope आप लोगों के जो भी डाउट है वो क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो assignment Submit करने में कोई भी गलती मत करना, इस चीज़ को मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, ठीक है। आपको सिर्फ एक ही चांस दिया जाएगा, सेकंड चांस आपको नहीं दिया जाएगा। तो जितने भी बीए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। सारी चीज़ें मैंने आप सभी को बता दी हैं किस तरह से assignment Submit करना है, नॉर्मल सी बेसिक सी चीज़ें, कुछ नहीं करना ज़्यादा, ठीक है। अगर फिर भी कोई दिक्कत डाउट है मैसेज कर देना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप सभी को मिल जाएगा Instagram पर। और वीडियो को लाइक करना और शेयर कर देना दोस्तों के साथ में।